अब happy new year तो नहीं कर सकता हूँ बट अडवान्स में आपको happy new year मैं सोच रहा था प्रेस कांफरेंस के बारे में मैंने सोचा तो मैंने सोचा कि happy new year का मैं भी आज आपसे एक सवाल पूछूंगा उबाद में मतलब जब आपने सब पूछ लिए तो मैं पूछूँगा मैंने सोचा है आप सब के लिए भारत जोड़ो यातरा अब दिली तक पहुंची है और हम सब को बहुत कुछ सीखने को मिला समझने को मिला बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा है लक्ष आप जानते हैं हिंदुस्त हिंदुस्तान में जो डर, नफरत, हिंसा फिलाई जा रही है उसके खिलाफ यह यातरा है और मुझे लगता है कि काफी सिक्सेस्फुल यातरा रही है अभी तक जो शायद हमने सोचा भी नहीं था उससे भी जादा इस यातरा ने अचीव कर दिया है भीरोजगारी का मुद् भी है और जो हिंदुस्तान में इंकम इनिक्वालिटी आ रही है चुन्यों है लोगों के पास अर्बों रुपए और बाकी हिंदुस्तान के पास कुछ नहीं यह भी हमारा एक मुद्दा है परस्टनली जब मैंने यातरा शुरू की मेरी सोच थी कि यह कन्या कुमारी से कश्मीर तक एक यातरा है और मैंने अपने साथ में कुछ ले नहीं गया मैंने कहा देखो मैं जाओंगा और मैं experience करूँगा मैं कोई मतलब preconceived notion नहीं ले जाओंगा तो शुरूआत यह थी कि शुरूआत में लगा कि भाई थेको हम पैदल चलने हैं मगर फिर आस्ते आस्ते पता लगने लगा कि actually यह जो यातरा है जिसको मैंने नदी भी कहा है ये एक जीवित चीज़ है इसकी एक आवाज है इसकी भावनाए है फिलिंग्स है और ये एक प्रकार से हिंदुस्तान की भावनाए है फिलिंग्स है तो ये यातरा हमें ये चीज़े बता रही है तो मुझे ऐसे individual काफी सीखने को मिला और मैं सब को धन्यवाद करना चाहता हूँ जो भी हमारे साथ आए आप लोग मेंसे बहुत लोग आए और खासतोर से जो हमारे उपर आकरमन करते हैं मेरे जो RSS के BJP के मित्र हैं उनको भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ किएचली हो क्या रहा है जितना हुआ आकरमन करते हैं उतनी हमको अपनी पॉजिशन इंपूसिशन करने का मौका मिलता है तो मैं चाहता हूँ कि वो थोड़ा और जोरों से करें और अग्रेसिवली करें तो Congress Party को और हमें मतलब अपनी जो ideology है वो अच्छी तरे और अच्छी तरे समझाए एक प्रकार से मैं उनको अपना गुरू मानता हूँ कि वो मुझे रास्ता दिखा रहे हैं कि क्या नहीं करना चाहिए react कैसे करना चाहिए और अच्छी ट्रेनिंग दे रहे हैं मुझे तो उनका भी मैं धन्यवाद करना चाहता हूँ थैंक यू नहीं देखिए जैसे मैंने कहा मेरे लिए जैसे कल में किसी दर बात कर रहा था उन्होंने मुझे से पूछा कि देखो यात्रा के बाद क्या होगा हमें प्लैनिंग करनी है कि यात्रा के बाद क्या करेंगे काफी लोगों ने कहा है इस्ट वेस्ट यात्रा कोई और कुछ और कह रहे हैं और मैंने उनको जवाब दिया, देखिये, ये जो हमारी यात्रा है, ये हमें कुछ बताने की कोशिश कर रही है, ये हमें कुछ अफब बोल रही है, और अगर हम उसको सुने बिना कुछ और काम करना देखें कि अवे यात्रा के बाद क्या होगा? तो एक प्रकार से ये जो हिंदुस्तान की आवाज है उसका अपमान है तो मैं वो नहीं करना चाहता हूं रही बात विपक्ष की मैं जानता हूं कि विपक्ष के नेता सारे के सारे हमारे साथ खड़े हैं और वो मतलब वो क्लियरली हमें मालूम है तो मैं उस पर कंपलशन नहीं करना चाहता हूं कि क्यूं आ रहे हैं क filtered कोन नहीं कर दो खोड़ता हूं कि भारत जोड़ के द्रवाजे कि भारत को जोडना चाहता है उसके लिए खुले हैं किसे को हम रोकने वाले नहीं है तुसरी बात विचारधारा में similarities होती है तेकि नफरत और हिंसा और महबत में similarity नहीं होती है डामेटरिकली ओपजिट चीजें है मगर बहुत सारे लोग हैं और उसमें से अखिलेश जी हैं मायवती जी हैं बहुत सारे लोग हैं जो महबत का हिंदुस्तान चाहते हैं मैं जानता हूँ नफरत का हिंदुस्तान नहीं चाहते हैं तो रिष्टा तो है उनके साथ आइडियोलोजिकल रिष्टा और भारत जोडने का और नफरत को मिटाने का रिष्टा है आज तक से सुप्रिया सब्सक्राइब आपने मतलब 6-7 क्वेस्टिन एक क्वेस्टिन में पूछ लिया देखिए सबसे पहले मेरा लक्ष हिंदुस्तान को एक औल्टर्निटिव विजन देने का है औल्टर्निटिव दृष्टिकोन देने का है एक नया तरीका देने का है सरकार की कमिया है उसमें मैं आपको बता सकता हूँ बेरोजगारी, इकनोमिक मिस्मैनेजमेंट, नोट बंदी, गलत GST, चाइना ये कमियां हैं, गलतियां की हैं, मगर मेरी अप्रोच यात्रा के साथ ये है, कि हम हिंदुस्तान को एक सोचने का, जीने का नया तरीका देने की कोशिश करने है, तो अगर आप डीटेल्स आते हैं, तो आप मुझसे पूछिए चाइना के बारे में पूछिए, शायद आप ना पूछें, पता नहीं, बाकी चीज़ों के बारे में पूछ सकते हैं, बट ब्रॉड ली ये है, पता नहीं, ये मतलब ये कहां है, ये मतलब दिल्ली में तो हैं न हम, ये कहीं ओव रट हैं, ये भाईया AICC आफिस हैं नहीं, है, AI अभी है ना, तो मुझे पता नहीं मतलब, मुझे तो लग रहा है भाईया, पता नहीं, मेरी दूसरी रियालिटी हो, आपकी दूसरी रियालिटी हो, मगर मुझे तो ये न्यू डेली दिख रहा है, और कुछ, एक, हाँ, ये उतो बहुत कैमपेण चलाते हैं, उनके पास पैसेगी कोई कम ही नहीं है, कैमपेण ही कैमपेण चलाते रहते हैं, मगर, जो मैंने कहा, और बड़ी इंट्रिस्टिंग बात है, और मैं इसको 99% बिलीव करता था, 100% बिलीव नहीं करता था, मगर अब मैं 100% बिलीव करता हूँ, कि सच्चाई को कोई भी कैमपेण, कितना भी पैसा नहीं चुपा सकता, नहीं मिटा सकता, तो यह मेरे लिए बहुत मतलब इंट्रिस्टिंग अब्जर्वेशन है, और जैसे मैंने कहा, अभी कितने लगाए होंगे, 5-6,000 क्रोड लगा दी होंगे, थोड़े और लगाईए, कमीनिये पैसे की, डालिये और थोड़ा डालिये, लगाईए, कुछ असर नहीं पड़ता है, देखिए, दो चीजें हैं इसमें, मैं भारत जोड़ो यात्रा कर रहा हूं, ठीक है, अब सरकार चाहती है कि मैं भारत जोड़ो यात्रा करूं, कहते हैं आपका प्रोटोकॉल है, कि आप हमें तंग मत करो, आप बुलिट प्रूव गाणी में बैठ के, कन्या कुमारी से कश अब यात्रा में आप मुझे समझाइए, भारत जोड़ो यात्रा में, मैं बीपी गारी में कैसे बैठ हूं, अच्छा जब उनके नेता, उनके सीनियर नेता, बीपी गारी से भार आ जाते हैं, तो फिर कोई चिठ्धी नी जाती, उनके नेताओं ने रोडशो किये हैं, तो उनके लिए प्रोटोकॉल अलग, मेरे प्रोटोकॉल अलग, और सारे सी आर पियाफ के लोग जानते हैं, सीनियर जानते हैं, कि मेरी सिक्योरिटी के लिए क्या करना है, और हमारी सिक्योरिटी, बीपी गारी में मतलब मैं कैसे चलूँ आप पिता दो मुझे, चला ही नह मतलब आइस है तो मतलब पदा नहीं है शायद केस बना रहे हैं कि रहुल गांदि मतलब अपनी सेकेरटी तोड़ता जारता है तोड़ता रहता है केस बनारे है ठीक है बनाइए डनिच भासकर से आनिरों भैई मुझे बताओ एक मुझे समझा, मुझे समझ नहीं आरी बात, यह टी-शर्ट से आपको इतनी डिस्टर्बंस क्यों हो रही है अब तो यह जानना है कि वह पॉन सी घुटी है कि और उसकी बता में तो क्या आप चाहते हो मैं स्वेटर पहन लूँ मतलब इससे इतनी डिस्टर्बंस क्यों है अच्छा तुम मैं ऐसे करूंगा यातरा के बाद मैं वीडियो बनाऊंगा कि टी-शर्ट में कैसा कैसे चला जाता है और ठंड को कैसे कंफरंट किया जाता है बना दूंगा आपके लिए शुक्रिया नहों जी रवीत रिपाट शीजिस्टर्बंस क्या जाता है बना गुरुजी यह आप यह आपने स्वेटर क्यों पैन रखा है नहीं इसका कारण यह नहीं है इसका कारण यह कि आप सर्दी से डरते हो इसका कारण नहीं है कि सर्दी है आप सर्दी से डरते हो मैं सर्दी से डरता नहीं हूं सीदी जी बात है और मोगी को प्रेस कॉंफस तो होते नहीं तो मैं उनके भी दो थी क्वेस्चिन सप्लिमेंटर्यी आपको दे देता हूं अभी तकれて बिधर मैं ज़्म लगने रहे मगर मगर मैंने मैं सोच रहा हूं कि जैसे ही मुझे ठंड लगने शुरू हो जाएगी मैं मतलब स्वेटर पहनना शुरू कर दूँगा बट अभी तक मुझे ठंड नहीं लग रही है तो अभी त्रिपाट इजी से नहीं हमारे हमारी जो हमारा जो स्ट्रक्चर है जो सिस्टम है उसमें हमारे जो स्टेट्स हैं वो इंडिविजूल डिसिजन लेते हैं हम उनको इंडिपेंडेंस देते हैं तो अब तो मैं कॉंग्रेस प्रेजिन भी नहीं हूं तो यह सवाल आपको खारगे जी से पूछना हो पे Congress Party की Pension Scheme पे क्या strategy है अगर generally Congress Party का structure है कि अगर राजिस्तान करना चाहता है और हर्याना हिमाचल करना चाहता है तो उनको करने दो हम वीटो पार मेंटेन करते हैं कि अगर बिल्कुल कुछ गलत कर रहे हैं तो फिर हम उसको चेक करते हैं बट नॉर्मली हम इंडिपेंडेंटली करने देते हैं वह तो आप मोदी जी से पूछे है उनके भी सवाल मुझे प्रिप्यून से अधी की अधी की अधी की तंडन आपकी मुझे नॉर्ण कि भूलत कि इंड गलत तो आपने की आप विसे मनुटर गावाका I think if, I think if the opposition if the opposition stands effectively with a vision, what I am hearing from the ground, what I am seeing from the ground, it will become very difficult for the BJP to win the election. But the opposition has to coordinate properly and the opposition has to go to the people of India with a vision, with an alternative vision to the BJP, not just go to the people of India. but there is a lot of there is huge under Current against the BJP massive under current do you see every time there is a press conference there's 1 or 2 attempts to के राजर लिए प्राइब टेर्श कि अईदिशग देरेक्शन, राजर भीचे ये थे जाए थियर फटेंग औरैंजिश देर्टों. My focus is on the idea that India should be united, that we fight hatred and anger with affection, love and harmony, and we are providing an alternative vision of this country. So I think that's what I would like to focus on. These questions, of course, you have to keep saying them, because this is the nature of media. So I'm going to let you keep doing that. You can enjoy yourself doing it, and I'll also have a little fun while you do it. नवभारत ताइम से राजेश मिंतल नवभारत ताइम से राजेश मिंतल नवभारत ताइम से राजेश मिंतल अधार ने आप सुप्राद के बारे में नहीं दूगा, मगर मैं यह जरूर कह सकता हूं, कि जो हमारा शिक्षा का सिस्टम है. मैं पहले सोचता था कि यह इसमें स्ट्रक्शल प्रॉब्लम्स हैं, मगर यह अपना काम कर रहा है. आज मैं सोचता हूं कि यह अपना काम ही नहीं कर रहा है. जो हम अपने बच्चों को विजन दे रहे हैं, जो हम उनको, जो उनका इमेजिनेशन है, जो हमें देना चाहिए, हम दे नहीं रहें. तो अगर आप सबसे शौकिंग चीज मैं आपको बताता हूं, मैं कन्या कुमारी से अब दिल्ली तक आया हूं, कितने 108 दिन हो गए, 108 दिन में मैंने हजारों बच्चों से बात किये, और हर बच्चे से मैंने पूछा है, तुम य हजारों बच्चों से पूछा है, और मुझे सिर्फ पांच जवाब मिलें, मतलब एक लड़की ने मुझे कहा कि मैं अपना छोटा बिजनिस चला रही हूं, और एक लड़के ने कहा कि मैं मैं मेकानिक बनना चाहता हूं, पर 99.9% लोग कह रहे हैं, मैं लोयर, डॉक्टर, एंजिनियर, आइस, जड़, मतलब हमारा एजूकेशन सिस्टम हमारे बच्चों को कह रहा है कि जिन्दगी में तुमारे बस पांच काम है, और रियालिटी यह है, रियालिटी सचा ही है कि यह सब बच्चे एंजिनियर नह है नहीं बंसे तो यह भूत हैं तो हम अपने बच्चों को भूत बोल रहे हैं मैं पूछता हूँ झाहते हैं क्या करना चाहते हूं इस अच्छा, कि इतने लोग यह जाते हैं हर साल? अर अप अन्दाजर लगाई जवाब क्या मिलता है। मैं पूछता हूं कितने लोग इस में हर साल जाते हैं बच्छे क्या गहते हैं क्या लगता है अचा बताई कितने लोग जाते हैं आईएस में 200 चार 19 Revelation अटनी कहेज पंच लाक 6 लाक, 1 लाक, 2 लाक, 3 लाक जब मैं उनको कहितना हूंуск 150 जाते हैं 2 2008 को मैंने ने गलतीे से कह दिया एक लड़की को उनकी को Wikiा क्यों सुरू कर दे घंष ब्याकी को नहीं आजने देरहें हम उनको रास्ता ही नहीं दिखा रहे हैं तो पहला पाम जो गोकेशन सिस्टम है और यह टॉप डाउण यह ईमेजिनेशन को मारने का एज़ुकेशन सिस्टम है यह एज़ुकेशन को खोलता नहीं है तो सबसे सबसे बड़ा काम हो और यह शायद दो तीन चार साल में नहीं होगा मगर डाइरेक्शन ये होना चाहिए और जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी वो तो बिल्कुल दूसरे डाइरेक्शन में जा रही है तो पहले ये बात है दूसरी बात ये खुले तरीके से बोल दूँ तो ये रेंट सीकिंग नेशन है इसे प्रड़क्शन नेशन बनना चाहिए फरक है ये ये जो देश है जो प्रोड्यूसर है जो प्रड़क्शन करता है जो जिसके पास स्किल है चाहे वो किसान हो चाहे वो मेकैनिक हो चाहे वो बड़ाई हो मोची हो, नाही हो, जो भी हो, जिसके पास skill है. सबसर पहले पजिफ उसकी मदद नी करते है. और दूसरी बात, उसकी skill को डिस्ट्ए करने की गोशिश करते है. और उसको मतलब जो उसकी strength है, उसको मार मार के मार मार के इसे दिकाल देते हैं. और बिना skill के respect किये, तो दूसरी चीज यह है, तीसरी चीज है कि, और यह मैं थोड़ा, जो बॉर्डर पे हो रहा है, उसके बारे में कहना चाहता हूं, जो देश में हिंसा है, नफरत है, के उसा है, इसका असर, इसका एफेक्ट दूसरे देश देखते हैं, और उसका फाइदा उठाते है, हमारी जो confused foreign policy है, जो एक प्रकार से event-based non-strategic foreign policy है, उससे हिंदुस्तान को जबरदस्त नुकसान हो रहा है, और बहुत भारी चोट लगेगी, और मैं इसको दोहराता जाता हूं, दोहराता जाता हूं, मगर कोई सुनता नहीं है, जैसे मैं COVID के समय दोहरा रहा था, कि भई, प् तो ये भी बहुत जरूरी चीज़ है, बट में ये कुछ नहीं हो सकता, अगर एक हिंदुस्तानी दूसरे हिंदुस्तानी से नफरत करता है, एक आदमी दूसरे को मानने की कोशिश कर रहा है, ये कुछ नहीं हो सकता, तो foundation, महबबत, एकता, इज़त, रिस्पेक्ट है। न्यूज हीटिन से अरुन कुमार सिंग। सब्सक्राइब करने के बाद भी आएगा। सब्सक्राइब करने के बाद भी आएगा। अंतर तो व्यक्ति में continuous होता है, non-stop होता है, तो वो तो है, बट जो मेरी foundation है, जो नीव है, उसमें मुझे कोई change नहीं दिखा। उसमें वो foundation मेरी वो ही है, जरूर मैं मतलब बहुत कुछ सीखा हूँ और हर रोज सीखता हूँ, और सिरफ यातरा से नहीं, हर interaction से मैं सीखने के कोशिश करता हूँ, तो evolution तो होता रहता है, मगर जो, जो founding principles हैं, कि वो उसमें इतनी change नहीं है, वो मैं यह कह सकता हूँ, वो और भी strong हो गया है, वो कह सकता हूँ, बट उसमें इतनी change नहीं आई है, आपको गर्मी लगए, बहुत प्रॉबल हो रही है, भाईया कुछ करो, फ्लीज, इसी चलवाओ, फ्लीज, आप स्वेटर लिए कैसे बैठे हो उस कमरे में, हाँ, आपकी चबड़ी बहुत मूटी है, उनकी, उनकी व्यू अलग है, हमारी व्यू अलग है, तो उनका opinion हमारे से अलग रहता है, हमारा अलग रहता है, तो dichotomy तो कुछ है नहीं, अलग opinions है, नहीं, अलग व्यू पॉइंट्स है, उनका व्यू पॉइंट दूसरा है, हमारा व्यू पॉइंट दूसरा है, विचारधारा दूसरी है, विचारधारा की लड़ाई है, उनको अपनी व्यू पॉइंट रखनी चाहिए, जैसे मैंने कहा, अगर वो अपनी डाइकॉटोमी कोई ने यह बहुत पुरानी लड़ाई है यह बात मुझे समझ आई है यह अगर आप मुझे पूछो क्या चेंज आए मैं आको ता हूं कि ये मुझे समझ आ गया कि ये बहुत पुरानी लड़ाई है और ये राजनेतिक लड़ाई नहीं है ये मुझे समझ आ गया फिर रैन्ट राश्कत्र और में की यका सव्यों रेक्षी एंवरेट्स माइग दिखनी संवान इकीऌ एक सवाल प्लीजे प्लीot में की सबस्क्राइबद् 식 अब पूच लिया अव्क पूच लिया हूं नहीं यह तो पूरे देश को ऑब्वियस है कि बीजेपी और कॉंग्रेस एक होते तो नरेंद्र मोदी कॉंग्रेस मुक्त भारत की तो बात कभी नहीं कर सकते मतलब हो इनी सकता कि अगर BJP BJP के नेता कह रहे हैं Congress मुक्त करो इसका मतलब वो कह रहे हैं कि BJP को भी मुक्त करो BJP इसको भी मिटा दो वो तो नहीं कह रहे हैं तो यह तो पूरा देश जानता है कि Congress और BJP ideologically बिलकुल opposed है और यह पुरानी लड़ाई है पुरानी विचारधारा की लड़ाई है बट अखिलेश जी की भी जगह है और उनको यह option मतलब बोलने का option मिलना चाहिए और उनका perspective है वो उनके लिए ठीक है हमारा perspective है कि हमारी लड़ाई BJP के साथ है विचारधारा की लड़ाई है पुरानी लड़ाई है और इसको हम जीतेंगे नहीं एक बात मैं कहना चाहता हूँ देखिए एक बात ज़रूरी है कि यह अब यह अब यह tactical political fight नहीं रही मतलब कि उसमें एक ग्रूप वहां आ जाए और एक ग्रूप मिलके BJP को हरा दे अब वह गाड़ी गई क्यूं क्यूंकि हिंदुस्तान का जो पूरा infrastructure है institutional framework जो है अब वह एक विचारधारा के हाथ में है ठीक है और अब वह हिंदुस्तान की political space को पूरी तरह से dominate कर रहे है अब उनको हराने के लिए एक विचारधारा की जरूरत होगी और मैं opposition की बहुत respect करता हूँ और opposition के लोग मुझे बहुत अच्छे लगते हैं और मगर मैं यह कहना चाहता हूँ कि अगर आप समाजवादी party को देखें तो उनके पास एक national विचारधारा नहीं है वो यूपी में जरूर उनकी positioning है और उसको उने डिफेंड करना है शायद उसलिए ना है बट नेशनल विचारधारा नहीं है समाजवादी party का idea केरला में नहीं चलेगा करनातक में नहीं चलेगा बिहार में नहीं चलेगा ठीक है तो एक central ideological framework structure की जरूद है वो congress party ही दे सकती है और वो हमारा रोल है मगर हमारा रोल यह भी है कि जो opposition के लोग है वो comfortable feel करें और उनकी respect हो mutual respect मतलब वो भी हमारी करें हम भी उनके करें में नहीं जऴे हुए है क प्रहुर धर नहीं तको करें यं़े दे करते हैं ज्केतलों की ओर धने तुरदी को प्रहुलकर में लिदी भीuğ 뉴스 करहरा splits में बडूब अपतónे अरूवाशव करें यह तुर नहीं दोश्वान अद्स तूस्वाशब है I don't like these like type of qualifiers, they are nothing known as an ordinary person, everybody is unique, every congress worker is unique, every person has a unique way of looking at the world and it's important that they are treated like that. So every single one of them, every conversation I learn something from, you know. Time is now, say, Ranjita. No, I am not saying that, you are saying that. No, I am not saying that at all. What is your situation? I don't want to take the yatra, you know, and demean it by making it about something that it's not. No, I outlined it right now, right. Number one, making India a production nation, which means that respecting skills and moving the mindset from one of GDP growth to GDP growth plus employment plus production plus exports, etc, etc, etc. That's the first thing. The second thing is, which is very important for the future and is important if you want to build a production nation, is giving our children an imagination. Telling them that, look, if you want to become, I mean, it's a strange question, but why is it that out of, out of lakhs and lakhs of people I've met, thousands and thousands of children I've met, nobody said I want to be a pilot. Nobody said I want to be an astronaut. Nobody said I want to be India's best singer. Why? Why? Because our system is saying to them that these are all dead ends. Right? But if you look, if you look at countries that produce, and I give this example, I give this example to kids. If you look at companies like Honda, companies like Toyota, the people who founded these companies were mechanics. But no mechanic in India can ever imagine that he could one day be the head of a, you know, thousand, two thousand, ten thousand crore company. Now, if you want to produce, that has to change. So we have to give him the structures that will allow him to do that, that will allow his imagination to do that. Right? And then the final thing is, we can see what is going on in the planet. We can see the turmoil that is taking place. And I am absolutely convinced that India has a place, central place in the planet, on the planet. Right? And I don't, I don't view it so much as look how powerful India is. Yes, we are powerful, but we were not that powerful 70 years ago, 80 years ago, 90 years ago. But we had a vision. Right? When Mahatma Gandhi, for example, was speaking about the Indian freedom movement, people in the United States, people in the Soviet Union, everywhere were listening to him. Why? Because there is something very powerful called Indian values, Indian philosophies, Indian thinking. And that is actually our strength. And we are destroying it. So when we make one Indian fight with another, when we are not harmonious, when a foreigner comes to India and he feels terrified that something might happen to him, we are attacking our own system. So these are the type of things that would be part of an alternative vision. Also, by the way, I don't see why only two or three or four people should benefit from the wealth of this country. I just don't understand it. Right? So, a sense of equality. There is a place for large business, I absolutely agree. and they have a central role in India in its future. But it cannot be that there are two or three business people who run this country. It just cannot be. TV9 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 वो बीजेपी के हैं तो उनका वहाँ पर प्रॉब्लम तो होगा अब आप उनसे पूछिए पहला पता नहीं मुझे थोड़ा मुझे ही कन्फूशन हो गई है अब क्या बूलू कोंगरेस के मतलब सिनियर नेता है बढ़ कमझे कंफ्यूश कर दिया कि मतलब कभी बाहर कभी अंदर कभी अंदर कभी अनदर कभी अंदर कभी बाहर पता नहीं मुझे आपने पूछ लिया आज मैं अभी बोलने वाला था कि पूछ जीन का नहीं पूछ यहाँ देखिए सबसे पहले मैं एक बात क्लिरली कहना चाहता हूं मैं शहीद परिवार का हूँ मेरे पिता शहीद हुए और मेरी दादी शहीद हुई यहाँ पर कोई है जिसके फैमिली में कोई शहीद हुआ कोई है यहाँ पर आप है आपके ब्रदर तो आपको मालूम है कि कैसी चोट लगती है क्या फिलिंग आती है ठीक है तो मैं समझता हूँ और मैं जानता हूँ जब एक युवा अपनी जान देने के लिए खड़ा होता है और जब वो शहीद होता है तो उसके परिवार को क्या होता है मैं जानता हूँ समझता हूँ और बीजेपी के टॉप लीडर्शिप में कोई नहीं है जो समझता है यह मतलब अच्छी बात खारा बात नहीं है बट रियालिटी है कि उनके परिवार में कोई उनकी उनके पिता या उनकी दादी शहीद नहीं होए तो मैं बहुत क्लियरली समझता हूँ और मैं यह भी चाहता हूँ मेरी जेनरल अप्रोच यह है कि मैं चाहता हूँ हमारा एक भी सिपाई किसी भी फोर्स का ना शहीद हो यह मेरी स्टार्टिंग पोजिशन है कि मतलब मैं यह नहीं चाहता हूँ कि हम इस चीज को कैशुली लें कि हम सेना को राजनेतिक फाइदे के लिए यूज करने हैं और उसका नुकसान हमारे जवानों को उनके परिवानों को हो तो ये मेरे बिल्कुल मतलब सैक्रोसेंट है मैं यह नहीं करना चाहता हूँ ठीक है मगर और मैं और जो हमारे मैं समझता हूँ जो बॉर्डर पे हमारे जवान आज खड़े हैं आप मेरी टी-शिर्ट की बात कर रहें मैं आज खड़े हैं सियाचिन में उधर हिमाले पे मैं जानता हूँ कि उनको क्या डिफिकल्टीज सामना करनी पड़ती हैं और मैं उनसे प्यार करता हूँ हर हर सोलजर से और मैं चाहता हूँ कि उनको कुछ ना लगे चोट ना लगे जब हम जब नैशनल लेवल की लीडर्शिप strategically काम नहीं करती है इंटरनेशनल रेलेशन में जियो पॉलिटिक्स में एक दम रिस्पॉंस आता है और हमारी सरकार ने जो चाइना का मामला है उसको कम्प्लीटली मिसहंडल कर दिया है ठीक है और मैं आपको कह मेरी मेरी फिंकिंग है देके हमारी फॉरण पॉलिजी का क्या कि चाइना को और पाकिस्तान को एक कभी में होने देना है. यह सेंटरल हमारा कॉंसेट था. ठीक है? और यह काम हमने बहुत सक्सेस्थफुली किया. UPA 2 तक. आज पाकिस्तान और चाइना एक हो गए है. और कोई ठीक है और यह क्यों हुए है क्योंकि हमारी सरकार ने मिस हंडल किया है हमारी सरकार ने फॉरण पॉलिस आपको सेना वायू सेना नेवी बाग जो भी हमारे स्टुक्चर्टर्स हैं उनकी बात सुनने है वो क्या कह रहे हैं उनकी बात सुनने उसकी रिस्पेक्क करने है इसका म और वो मिलिटरी प्रेकॉशन्स हैं, मगर नॉन मिलिटरी प्रेकॉशन्स हैं, वो आप शुरू कर दीजिए, तीसरी बात जो बॉर्डर पे हो रहा है, उसको छुपाईगे मत, क्योंकि चाइना को मैसिज जा रहा है, तेकि चाइना दो हजार स्क्वेर किलोमेटर हमारी जमीन ले गया है, चाइना को मैसिज प्रधान मंत्री जी ने कहा कि कोई अंदर नहीं आया, मैं आपके घर के अंदर आ गया, ठीक है? और पिर मैंने आप से का भीया मैं, आपने मुझ से का कि नहीं तो आप तो आई नहीं, तो मैं कॉन सो मैसिए ले जाओंगा? तो यह मैसिज उन यह सरकार इस पर कंफूजन में है, और मैं चाहता हूं कि यह कंफूजन हटे, अब मेरे बारे में क्या करते हैं, जब मैं सरकार की बात करता हूं, एक दम कहते हैं मैं आर्मी के बात कर रहा हूं, नहीं, मैं आर्मी के बात कर रहा हूं, मैं सरकार की बात कर रहा हूं, सरकार म आर्मी के पीछे, नेवी के पीछे, एर फोस के पीछे नहीं चुपना चाहिए, यह कायरता है, और सरकार को ओनाप करना चाहिए, कि हम ने यह किया, यह गलती होई, अब इसको हम ठीक कर रहे हैं, और हम उनको मदद करेंगे, पुरा उपोजिशन, सिर्फ मैंने, पुरा उपो और सम्धिशन, और सिर्फ लांपूटए, तράड है, ऑख यहूग एक टनर्मी यह थासुए, पुरा टूपना इस थाफिजान, सिर्फ का रजूगा, जूए्वच ननर्भेस चाहिए, इसक बएसरा str of course I'm not the Congress President and a lot of that work now the Congress President will probably do but it is about bringing people together and making them comfortable you know respect basically I need to ask I need to ask the new year question myself now because because my one question I get so why am I not allowed to use a teleprompter I have a mistake you mean you give a teleprompter to use you give a teleprompter to use others I have to give you a question why not I am not but you should give an option no my second question no my second question no my second question is and I have a good question this question is very interesting this question is you have given that option to Adani Ji which you have not given to the Prime Minister also changing the car so what does this mean what is happening what is happening Adani Ji teleprompter changing the car and the Prime Minister teleprompter and we are not what is happening what is happening thank you thank you thank you thank you thank you thank you